नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का इस यूट्यूब चैनल के साथ। मेरा नाम है Virendra Singh. तो जी हाँ, CSIR का एग्जाम का जो शेड्यूल है वो दे दिया गया है। जैसा कि मैंने आपको बहुत पहले ही प्रेडिक्ट किया था कि लाइफ साइंस का एग्जाम जो है वो पहले ही जो डेट्स जो होते हैं उनमें पड़ता है, और इस बार लाइफ साइंस का एग्जाम जो है ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जून को दो शिफ्ट में होने वाला है। तो कृपया करके जो है वो आप अपने प्रिपरेशन को अब फाइनल नोट पे जो है लेके जाइएगा। अब यहाँ पे जो है बात कर लेते हैं लास्ट वीक CSIR strategy के लिए। ये वीडियो जो है वो उन सभी स्टूडेंट्स के लिए बना रहा हूँ जिन्होंने काफ़ी रिक्वेस्ट करी पर्सनल लेवल पे कि सर अब हम लास्ट वीक में क्या करें, बहुत सारी एंजाइटी, बहुत सारे डिप्रेशन और बहुत सारी चीज़ें हो रही है, तो क्या करना पड़ेगा। देखो मैं फिर से बोल रहा हूँ कि मेरे पास ऐसा कोई अमृत जो है तो है नहीं कि जो मैं आपको दे दूंगा और एक वीक में आप क्या जो है वो पढ़ के CSIR को क्वालिफाई कर जाओगे। मैं एक सिंपल और प्रैक्टिकल जो है सोल्यूशंस के ऊपर बात करता हूँ कि आखिर आप जो है वो किस तरीके से जो है CSIR को, अब देखो एक सीधी सी बात अगर मैं कहूँ तो अगर आपने जो है अगर छह महीने ढंग से पढ़ाई करी होगी तो अगर छह महीने ढंग से पढ़ाई करी होगी तो आपको जो है ये दस दिन जो है इम्पैक्ट करने वाला नहीं है। इफ यू रियली नो, आपकी अंतरात्मा जान रही है कि आपने जो है वो मेहनत करी है, आपने अपना जी जान लगाया है, तो फिर इस पे सोचने की जरूरत नहीं है कि दस दिन जो है वो सब कुछ बदल देगा। और अगर आपने जो है छह महीने बिल्कुल पढ़ाई नहीं करी है या आपने सिर्फ समय गवाया है तो इस दस दिन में भी बहुत कुछ आप कर नहीं पाओगे। ये बात बिल्कुल लॉजिकल है। हालांकि ये दस दिन जो है वो आपको कई बार टेम्पो सेट करके देता है, जैसे टी ट्वेंटी का मैच अगर आप शो करो तो कई बार जो है वो आखिरी के चार ओवर्स में जो है वो गेम बदल जाता है। लेकिन हाँ, ये हर मैच में नहीं होता कि हर मैच में जो है आखिरी के चार ओवर ही डिसाइड करते हैं। डिसीजन तो पूरा का पूरा जो है वो फर्स्ट ओवर से लेकर ट्वेंटी ओवर तक हो रहा होता है। तो आपकी जो प्रिपरेशन है वो पहले मंथ से लेकर अभी तक की सारी जो है प्रिपरेशन काउंट होगी। लेकिन ये जो है वो मैं एक बार बता दूं कि इस वक्त सबसे जो बेसिक स्ट्रेटेजी और सबसे सिंपल स्ट्रेटेजी होती है कि कोई भी स्ट्रेटेजी फॉलो मत करो। मतलब इस बार जो है वो कई सारे इस वक्त जो होता है कई सारे जो है यूट्यूब पे कई सारे लोग जो है वो कई सारी बातें करेंगे कि ये वाली स्ट्रेटेजी करो, ये कर लो, ये कर लोगे तो CSIR हो जाएगा, वो कर लोगे तो CSIR हो जाएगा। लेकिन अगर आपको यही स्ट्रेटेजी अगर उन्हें इतनी ही जो है वो इफेक्टिव थी तो वो पहले क्यों नहीं लॉन्च कर रहे हैं, वो क्यों नहीं बात कर रहे कि आखिर में जो है छह महीने पहले बताए होते, चार महीने पहले बताए होते कि ऐसा कर लो तो हो जाएगा या इस तरीके से चीजें हो जाएंगी। इस बात को समझो कि ये जो है वो अगर सच में ऐसा है, सच में अगर इस तरीके से होगा, लॉजिक अगर आप अपना यूज करो, कॉमन सेंस आप यूज करो कि दस दिन में कैसे जो है वो अगर ये स्ट्रेटेजी चीजें हो जाएंगी। इस वक्त स्ट्रेटेजी जो आपकी हो रही है वो खुद, खुद को काम रखने की होनी चाहिए, खुद को कूल रखने की होनी चाहिए, क्योंकि ये वो एक टाइम है जहां पे आपके पास, मैं आपको लिटरली बता रहा हूं कि चाहे वो कितना भी ब्रिलियंट स्टूडेंट क्यों नहीं होगा, उसे कॉन्फिडेंस इस वक्त जो है वो उसका कॉन्फिडेंस एकदम ईसीजी की लाइन की तरह कभी ऊपर कभी नीचे, कभी ऊपर कभी नीचे, कभी ऊपर कभी नीचे चलने वाला है। कांस्टेंट तो कभी होगा ही नहीं। आपका जो मूड है, आपका जो कॉन्फिडेंस है, आपकी जो चीजें हैं ना, वो ऐसा कभी नहीं होगा कि आप एकदम कॉन्फिडेंट फील कर रहे हो एग्जामिनेशन हॉल में जाने तक और एग्जामिनेशन हॉल के बाहर आने तक। एंड इट्स, इट्स नॉर्मल। सबसे जरूरी चीज ये समझना है कि ये नॉर्मल है, आपके साथ ऐसा होना, आपके माइंड के साथ ऐसा होना, ये नॉर्मल चीजें हैं। इस तरीके की चीजें जो है बिल्कुल होती रहेंगी, क्योंकि we are humans, we have hormones, we have mood swings, we have different things. हमारे पास जो है वो माइंड इस तरीके का है कि वो चीजें जो है इस तरीके से चीजें करवाएगा।
मसला ये नहीं है कि मूड डिस्टर्ब हो रहा है कि नहीं हो रहा है, मसला ये भी नहीं है कि आप जो है वो चीज़ों को कैसे ले रहे हैं। इस वक्त डेविएट मत होइए पास से। मसला यहाँ पे जरूरी हो जाता है कि जब हम इस तरीके से थोड़ा सा अंदर कॉन्फिडेंस आते हैं या थोड़ा सा जो है ऐसा सोच रहे होते हैं कि यार क्या मैं जो कर रहा हूँ सही कर रहा हूँ कि नहीं कर रहा हूँ, तो अब ये सोच के जो है सही कर रहा हूँ कि नहीं कर रहा हूँ उसमें कितना बदल पाओगे? आपको क्या लगता है कि अगर आपने जो किया या नहीं किया दस दिनों में क्या कर सकते हो ऐसा जो कि एकदम बदल जाएगा या तूफानी हो जाएगा? ऐसा तो है नहीं। Believe in your instincts, believe yourself. आप जो हैं, आपने जो किया इसमें थोड़ा सा यकीन रखो, थोड़ा सा फेथ रखो और काम रहने की कोशिश करो। जैसा मैं बार बार कह रहा हूँ, कूल रहने की कोशिश करो और जो आप करते आ रहे हो उसी को करने की कोशिश करो। और माइंड तो थोड़ा बहुत फ्लक्चुएट तो करने ही वाला है, जितना हो सके कोशिश करना पड़ेगा। एक बार फिर से मैं बोल रहा हूँ, कोशिश करोगे तभी होगा। कोशिश, कहते हैं ना कि लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। नन्ही चींटी जब दाना लेकर चलती है, चढ़ती दीवारों पे सौ बार फिसलती है। मन का विश्वास रगों में साहस भरता है, गिरकर चढ़ना चढ़कर गिरना नहीं अखरता है। आखिर उसकी मेहनत बेकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। तो एग्जैक्टली जो है अगर आप कोशिश करते रहोगे, अपने आप को फोर्स करते रहोगे, तो आपका जो है मे बी ये जो है एक अच्छा रिजल्ट लेके आए। तो अब बात कर लेते हैं एक्चुअल जो है वो आपका अप्रोच क्या होना चाहिए। देखो मैं फिर से बोल रहा हूँ कि मैं आपके स्ट्रेटेजी में कुछ चेंज करवाने वाला नहीं हूँ। जो आपने पढ़ा है, जैसा आपने पढ़ा है वही पढ़िए। एक सिंपल स्ट्रेटेजी फॉलो करिएगा। कुछ तीन पॉइंट्स में मैं इसको समराइज करने वाला हूँ। पहला points, don't read new things from now. मतलब इस लास्ट वीक में नई चीजों के ऊपर मत बढ़िएगा, क्योंकि कई बार आपको ऐसा लग सकता है कि आपने किसी प्लेटफॉर्म या कहीं पे कोई स्ट्रेटेजी की वीडियो देखी, कोई पीवाईक्यू का वीडियो देखा, कोई टेस्ट सीरीज का वीडियो देखा, या किसी बच्चे ने या किसी स्टूडेंट ने या किसी दोस्त ने आपसे पूछ लिया क्या ये टॉपिक पढ़ा है, और मे भी शायद आपने उस टॉपिक को नहीं पढ़ा हो, तो जो है आप फिर घबराने लग जाओगे आपके अंदर, अरे यार इसने तो ये वाला टॉपिक भी पढ़ा है, मैंने नहीं पढ़ा है, और फिर आप अंडर कॉन्फिडेंट होते चले जाओगे। लेकिन हो सकता है कि उसने सिर्फ वही पढ़ा हो, जो आपने पढ़ा है वो तो बिल्कुल ना पढ़ा हो, ये भी तो हो सकता है। तो इसलिए जो है वो आप सिर्फ उस चीजों पे कंपेयर करने मत लग जाना कि उसने क्या पढ़ा है और जो है मैंने नहीं पढ़ा है। उस ये भी तो देखो आपने क्या क्या पढ़ा है, शायद उसने ना पढ़ा हो। ये ध्यान रहे कि इसीलिए कह रहे हैं कि इस वक्त नए टॉपिक पे मत जाना, क्योंकि वो सिर्फ अब आपके खिचड़ी करने की कोशिश करेगा माइंड में। तो कोशिश करिएगा कि जितनी इंफॉर्मेशन आपने गेन कर रखा है, आपका जो प्राइमरी गोल है वो इंफॉर्मेशन को गैदर करना नहीं है, इंफॉर्मेशन को रिटेन करके उसको अप्लाई करना है, क्वेश्चन को अच्छे से रीड करना है, क्वेश्चन को सॉल्व करना है। इसलिए जो है अब आपका जो अप्रोच होना चाहिए लास्ट वन वीक में, आपके पास लगभग लगभग सात दिन बचे हुए हैं। इन सात दिनों में जो है आप क्या करोगे, कम से पांच दिनों में आप पर डे जो है टू यूनिट्स को कंप्लीटली रिकॉल करने की कोशिश करो। Although it is difficult but yes, अगर आपने पहले रिकॉलिंग की होगी, पहले रिवीजन किया होगा तो पॉसिबल है। जितना फास्ट हो सके उतना तेजी से करो और एक दिन में दो यूनिट करो और एक कंप्लीट करो। ऐसा नहीं कि बस धीरे धीरे करना है, जितना तेजी से आंखों के सामने उसको गुजारो, जितना तेजी से जितना बार गुजार सकते हो गुजारो पांच दिन के लिए। बीच में अब ज्यादा कोई मॉक टेस्ट या चीजों को अपियर करने की कोशिश भी मत करना। एक आध मॉक टेस्ट देना है तो दे सकते हो, लेकिन अब मॉक टेस्ट में अगर नंबर गड़बड़ाए तो आपका कॉन्फिडेंस डील होगा। तो सेकंड टिप्स यही है कि पहले तो आप जो है कोई नई चीज जो है वो रीड आउट मत करना किसी भी तरीके के झांसे में आके। दूसरा, बहुत सारे अब मॉक टेस्ट देने की जरूरत नहीं है लास्ट टाइम्स पे। एक आध मॉक टेस्ट देना है तो दे सकते हो, थोड़ा बहुत अगर आपने आपको इवेल्युएट करना है तो कर सकते हो, लेकिन मॉक टेस्ट ही सब कुछ रियलिटी नहीं होती। Yes, it depicts the reality, it predicts the reality, ये आपके रियल इवेल्युएशन को बताता है, लेकिन समटाइम्स मैं ये नहीं कह सकता हंड्रेड परसेंट ही बताता है। कई बार आप मॉक टेस्ट में कई ऐसे बच्चे मैंने देखे जो पुअर परफॉर्म करते हैं लेकिन एग्जामिनेशन को क्रैक कर जाते हैं। तो यस, आप जो है मॉक टेस्ट पे कंप्लीटली रिलाई मत करिएगा। पहली टिप क्या थी? नई चीजें नहीं पढ़नी, मॉक टेस्ट को बहुत ज्यादा नहीं देना, एक आध देना है तो मन के ऊपर दे सकते हो। तीसरी, पीवाईक्यूज के सारे क्वेश्चन को जो है आंखों के सामने घुमा ले जाओ, not the answers, not with the answers. The third important tips, जितने भी पीवाईक्यू के क्वेश्चंस हैं उन पीवाईक्यूज के क्वेश्चन के आंसर उसके साथ लिखे हुए नहीं होने चाहिए और ना ही विथ आंसर आपको क्वेश्चन देखना है और आपको खुद इतना वो जाना चाहिए कि इसमें क्या लॉजिक या की, की, कीवर्ड पकड़, मतलब कीवर्ड मुझे पकड़, पकड़ना है। जैसा मैं रिकॉल एक्सप्रेस में आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं, तो आप उसको जितना तेजी से पूरे यूनिट के पीवाईक्यूज को रिकॉल जाइए, रिकॉल कर जाइए। ये एक जो है टॉप थ्री टिप्स की मैं बात कर रहा हूं। अब टाइम मैनेजमेंट की, बेटा आप सुबह नौ बजे उठो, इतना पढ़ो, दो घंटे पढ़ो, ये सब बच्चों वाले खेल होते हैं। अब आपको दो घंटे पढ़ना है कि चार घंटे पढ़ना है कि छह घंटे पढ़ना है कि आठ घंटे पढ़ना है, ये आपकी जिम्मेदारी है, करियर आपका है। मैं आपको सिर्फ बता रहा हूं कि अगर आप ये थ्योरी और प्रैक्टिस, और प्रैक्टिस में आप अब क्वेश्चन बैठ के सॉल्व मत करो तीन तीन घंटे, वो तो जितना करना था आप कर चुके हो, आप कितना ही कर पाओगे कितना। हालांकि अगर आप लेक्चर दो दो तीन तीन घंटे कॉन्टिन्यूअस ले रहे हो तो आपका ब्रेन अडाप्ट हो चुका है तीन घंटे जो है कॉन्टिन्यूअस काम करने के लिए। आप अब क्वेश्चन को तेजी से घुमा के देखो कि अच्छा इसमें ये लॉजिक था, इसमें ये लॉजिक था, इसमें ये फॉर्मूला, ये चीज आपके पास होनी चाहिए। जब इस तरीके की चीजें आप कर लोगे तो कल को फ्यूचर में जो है वो अगर आपके पास जो है वो क्वेश्चन देखोगे तो कई सारे क्वेश्चन आपके उसी से जो है देखेंगे कि मिलते जुलते क्वेश्चन आ सकते हैं। तो ये टॉप थ्री टिप्स है जो आप इसको फॉलो कर सकते हो। और बेसिक टिप्स जो मैंने बताया, ये टॉप थ्री टिप्स आपके स्ट्रेटेजी में इंक्लूड होने चाहिए। कोशिश करके देखना, डेली दो यूनिट के जो है वो थ्योरी प्रैक्टिस और दो यूनिट के उसी दो यूनिट के प्रैक्टिस रिकॉलिंग। फिर इसी तरीके से पांच दिन करो, दस यूनिट जो है वो क्लियर, और करके मुझे बताना कि आपने कितना अचीव किया। आप होमवर्क के तौर पे ले लो, आप एक गोल के तौर पे ले लो, ठीक है। आप जो है एक फर्स्ट हाफ आप अपना रख लो फर्स्ट यूनिट के लिए, मतलब पहले छह घंटे फर्स्ट यूनिट के लिए, तीन घंटे थ्योरी, तीन घंटे या दो चार घंटे थ्योरी, दो घंटे प्रैक्टिस रिकॉलिंग, और बाकी का छह घंटा आप कर लिए चार घंटे थ्योरी और दो घंटे रिकॉलिंग, बारह घंटे भैया। इसके बाद बारह घंटे आपके पास है, उसमें सो, खाओ, नहाओ, जो भी करना है वो करो। ये छह छह घंटे के गोल लगाओ और लगा के मुझे जो है इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में बताना हर दिन कि आपने आज जो है पहले अपने हिसाब से जो भी यूनिट आपको रखना है, कौन सी यूनिट आपने पहले जो है कंप्लीट करी। जरा सा इस गोल को जो है अचीव करो और देखो कि क्या मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा। और आएगा, डेफिनेटली आएगा, हेल्प भी मिलेगी, करके देखो। और कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, झूठा नहीं, कि आपने जो है हाँ ये गोल जो है अचीव किया, ये यूनिट आपने पहले हाफ में किया, ये यूनिट आपने सेकंड हाफ में किया, और पर डे दो यूनिट के प्रीवाईक्यूज और करिए, पुश करिए खुद को। अब ये मत कहिए कि सर ये नहीं हो पा रहा, ज्यादा हो रहा, कम हो रहा, क्योंकि ज्यादा कम का कोई मतलब नहीं है। तो इसलिए जो है स्ट्रेटेजी को फॉलो करिएगा। इसके बाद जो दो बेसिक स्ट्रेटेजी है इस टॉप थ्री स्ट्रेटेजी के साथ, पहला कोई नई चीज नहीं पढ़नी। दूसरा, मॉक टेस्ट के ऊपर अब बहुत ज्यादा नहीं पढ़ना है। तीसरा जो मैंने बताया कि आप जो है अब अपना एक गोल सेट करिए, दो unit per day with PYQs as well as with theories, ठीक है। अब इसके बाद जब बात करते हैं कि बेसिक दो क्या है, वो है पहले मैं शो कर चुका हूं, यानी कि आप अपने मेंटल स्टेट को जितना हो सके अंडरस्टैंड करिए। मतलब it's normal to feel stress, to feel tensed, to feel anxiety, ये नॉर्मल है। लोगों ने इसको नेगेटिव कर रखा है। जब भी आपको ऐसा होता है तो इससे बाहर कैसे निकलूं, मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट के साथ आज यही प्रॉब्लम है, उन्हें पढ़ने पे फोकस नहीं। You just need to read it. अब उन्हें मूड की चिंता मत करो, मूड चाहे कुछ भी हो मुझे पढ़ना है, ये होना चाहिए, मुझे पढ़ना है। फोर्स करो अपने बॉडी को। आपका मूड आपको जो है कंफर्ट जोन से बाहर निकल, आपको जो है कहेगा कि नहीं ये करो वो करो, वो आपको हमेशा एक लेजीनेस कंडीशन पे देगा। ठीक है, आप दुखी हो तो पढ़ने से क्या दिक्कत है भाई, मैं खुश हूं चाहे दुखी हूं, मैं टेंस हूं चाहे स्ट्रेस्ड हूं, मेरे को पढ़ना है, that's your job, that's your duty. अपने ब्रेन को जो है बस ये बोलो कि पढ़ना है भाई, मुझे अपने मूड से मतलब नहीं कि मुझे क्या फील हो रहा है, मुझे पढ़ना है, दैट्स इट। फीलिंग और स्टडी का जो है रिलेशन एक साथ एकदम मत रख लेना। भले ही मैं मानता हूँ एफिशिएंटी, एफिशिएंसी उतनी हो या ना हो, लेकिन अगर आपने ये कर दिया तो एक या दो दिन में आपका मूड खुद ही अडॉप्ट कर जाएगा, चाहे मूड कुछ भी हो पढ़ते रहोगे। ये काम करो, ठीक है। पहली चीज कि आप अपने जो है वो काम रखने की कोशिश करना और मूड की जो है उसको सिंपल तरीके से एक्सेप्ट करना कि जो है वो है भाई, मुझे पढ़ना है, दैट्स इट, मूड का मुझे लेना देना नहीं है। सेकंड इंपॉर्टेंट थिंग्स, इस वक्त जाल साजो या झांसों में मत पड़ना। कई सारे ऐसे वीडियोस होंगे, कई सारे ऐसे टॉपर्स होंगे, कई सारे ऐसे यूट्यूब्स होंगे जहां पे आपको जो है बहुत सारे ऐसे मंत्र बता दिए जाएंगे जैसे ये करके ये कर लोगे या वो करके ये कर लोगे। उन सब चीजों से थोड़ा बचना। मतलब आपकी अंतरात्मा, देखो मैं क्या कह रहा हूं, आपकी अंतरात्मा अगर इस चीज को डिसएग्री करती तो आप मेरी बात को बिल्कुल फॉलो मत करना, ठीक है। आपकी अंतरात्मा मतलब आपको खुद पता होता है कि मुझे क्या जरूरी है या मुझे क्या सही में सूट करेगा। जैसे कोई डॉक्टर अगर कुछ चीज बोल रहा होता है, कुछ चीज कह रहा होता है, तो उसे आपको पता होता है कि आखिर में ये जो बोल रहा है वो सही बोल रहा है कि गलत बोल रहा है। इसलिए मैं जो कुछ भी आपसे बोल रहा हूँ ये जो है आप अपने अंतरात्मा से खुद पूछिएगा कि जो है आपके लिए एप्लीकेबल है तो करिएगा, नहीं है तो मत करिएगा। सिंपल सी बात है, कोई जरूरी नहीं, कोई फोर्सफुली नहीं करने का। यही चीज आप बाकी जगहों पे करिएगा। मैं नहीं करूँ कि मेरे जो स्ट्रेटेजीज एकदम बेस्ट स्ट्रेटेजीज है और यही फॉलो करना है ना, मैं बस ये बोल रहा हूं कि कई बार हम गुमराह हो जाते हैं। आखिरी में अगर गुमराह हो जाओगे तो भटक जाओगे। आपने छह चक्र पार कर लिए और अभिमन्यु की तरह अगर सातवां चक्र नहीं निकाल पाए तो आखिरी में आपकी जो है वध आपका निश्चित हो जाएगा। इसलिए मैं चाहता हूं कि आप जो है उस चक्रव्यूह में मत फंसिएगा जिस चक्रव्यूह में अक्सर लोग फंस जाया करते हैं आखिरी मोमेंट पे आके। बाकी मर्जी है आपकी। तो ये रहे मेरे टॉप फाइव टिप्स जिसके मैं स्ट्रेटेजी के ऊपर बात किया था। पहला टिप्स था अब इस टाइम पे नया चीजें ना पढ़े। दूसरा टिप्स था आप मॉक टेस्ट में ज्यादा इन्वॉल्व ना हो। तीसरा टिप्स था कि दो जो है unit complete theory complete PYQs का फर्स्ट हाफ सेकंड हाफ, चार घंटे थ्योरी दो घंटे पीवाईक्यू उसी सेम यूनिट का, चार घंटे थ्योरी दो घंटे पीवाईक्यू दूसरे यूनिट का, और जो है पांच दिन में दस यूनिट ऐसे करके आप गोल को इस कमेंट में टाइप करके बताएंगे।
तो उसके बाद जो चौथा टिप्स था कि आप जो है मेंटल लेवल के जो फीलिंग्स है उसको जो एक्सेप्ट करें कि ये है भाई, पढ़ना है तो पढ़ना है। फीलिंग को जो है हम ज़्यादा रेगुलेट नहीं कर पाएंगे, लेकिन हम पढ़ सकते हैं, अगर चाहोगे तो पढ़ लोगे, बिल्कुल सही बात है। तो ये जो है फोर्थ है। और फिफ्थ फीलिंग था कि आप अपने आप को चक्रव्यूह में मत फंसाइएगा, आप अपनी अंतरात्मा की आवाज़ को जरूर सुनिएगा। ये रहे आपके लास्ट वीक की स्ट्रेटजीज। होप कि आपको अच्छी लगी होंगी। अच्छी लगी है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, लाइक शेयर सब्सक्राइब कर सकते हैं दोस्तों तक भी। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care, जय हिंद।